Mind management, life transformation, power of thoughts आदि प्रेरणादायक एवं आध्यात्मिक वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें BK Kabir at free YouTube channel.
किस किस की एकाग्रता हो पाई, जरा हाथ उठाएंगे, उठाइए। Very nice. अच्छा, नीचे करो। जिसकी नहीं हुई वो हाथ उठाइए। दादा और बस। और जिन्होंने किधर भी हाथ नहीं उठाया उनका क्या करूं? कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने किधर भी हाथ नहीं उठाया। अगर आप नहीं बताएंगे कि आपकी नहीं हुई तो हम क्या बात करेंगे आगे फिर। अगर आप बताएंगे भाई मुझे ये प्रॉब्लम आया, जो कमेंट्री दी गई उस पर अगर हमारा योग नहीं लगा और मुझे यहाँ पता चल जाए किस किस का नहीं लगा, तो ही तो हमें पता चलेगा ना कि आगे आपको क्या समझानी देनी है। अगर इस कमेंट्री से भी हमारा योग नहीं लगा तो फिर योग लगता ही नहीं है फिर हमारा। इसमें तो कुछ था ही नहीं, तो आसान सी थी वो। शरीर के हर अंग पे हमने ध्यान लगाना था, सांस गहरी लेनी थी, धड़कनों को सुनना था और यहाँ सितारे को देखना था। तो ऐसा कर पाए, जो नहीं कर पाए वो हाथ उठाओ। सारे सारे कर पाए, सारे कर पाए भाई, आपके लिए मैं ताली बजा देता हूं। यानी कि योग का किसी को कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, सबका योग एकदम अच्छा लगता है, है ना? हाँ हाँ ना, नहीं लगा आपका, लगता है अच्छा, नींद आ गई थी ये बात। और बताओ किस किस का नहीं लगा योग, किस किस का भटक गया था मन? हाँ हाथ उठा लो ऐसे, और किसी को कोई बेइज्जती थोड़ी ना कर रहे हैं, है ना? तीन माताएं अगले वाली, सबका लगा, सबका। वाह माताओं, I am proud of you. भाइयों में सबका लगा, सबका लगा, आपका नहीं लगा दादा।
जी दो टाइम लगाते हैं योग, दो टाइम लगाते हैं, मन से लगाते हैं, जैसे हमारे दिल में बाबा लगा हुआ है ना, उस मन से लगाए हुए हैं हम।
और अच्छा,
हाँ, ऐसे नहीं।
तो आपका अच्छा लगा ना, आपको अच्छा अनुभव हुआ, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। तो अब हम क्या करेंगे, जैसे सिंपल सी बात है, ये बात को समझ लेना, सभी सबके काम आएगी और आप किसी को सिखा भी सकते हैं, है ना? कई बार हम कहते हैं कि हमारा मन हमारी बात नहीं मानता, ठीक है। एक बात बताइए, कबीर भाई आपके सामने बैठे हैं, आपको कबीर भाई से अपनी कोई बात मनवानी है और मेरी जो लैंग्वेज है ना, मुझे हिंदी समझ में आती है मान लो, और आप मुझसे संस्कृत में या कन्नड़ में बोल रहे हैं, तो मुझे कुछ समझ में आएगा? तो मैं क्या बोलूंगा, सॉरी, क्या बोल रहे हैं आप? आप कह रही हैं एक गिलास पानी के लिए मैं आपको वो आराम से दे सकता हूं, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है आप संस्कृत में क्या क्या बोल रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा, राइट? ठीक वैसे आपका मन भी ऐसा ही होता है। आप जानते हैं मन की भाषा क्या होती है? मेरे साथ बोलना सब और पक्का रखना, अपने बच्चों को भी सिखाना। मन की भाषा होती है, बोलो कलर, बोलो दादा कलर, म्यूजिक, इमेज। अब इन तीनों को जोड़ दो तो क्या बनेगा? वीडियो। क्या बनेगी? वीडियो बन जाएगी ना। तो जो टीवी पे आप देखते हो ना, वही मन की भाषा है। इसलिए टीवी देखते हुए हमारा मन पूरी तरह से हिप्नोटाइज हो जाता है। हमारा मन शब्दों की भाषा नहीं समझता, हमारा मन वीडियोस की भाषा समझता है। अगर आप रेडियो भी सुन रहे हैं ना, तो भी जब तक आपकी बुद्धि मन को विजुअलाइज करके नहीं दिखाएगी तो मन एकाग्र रेडियो पर नहीं होगा। होगा? जो बातें यहां पर कबीर भाई बोल रहे हैं, अगर आपकी बुद्धि मन को वो सारी बातें विजुअलाइज नहीं करके दिखा रही है, आप एकाग्र नहीं हो सकते। समझ में आ रही है बात? समझ? जैसे मैं बोलता हूं, अभी मैं रास्ते से आ रहा था तो उस गली से जैसे मैं निकला ना, अरे इतना बड़ा कुत्ता वहां पे खड़ा था, वो काला इतना ऊंचा था। आपकी बुद्धि ने, किस किस की बुद्धि ने कुत्ता देखा? सबने देख लिया ना। और जिसने नहीं देखा उसे यह भी नहीं पता होगा कबीर भाई ने भी बोला क्या है, है कि नहीं? ठीक, समझ गए ये बात? सिंपल सी बात है कि मन की भाषा है वीडियोस। पहले दिन के कोर्स पे आओ, क्योंकि भोली भोली माताएं बैठी है ना, तो मैं पहले दिन पे जरूर जाऊंगा। आत्मा की तीन फैकल्टी होती है, कौन कौन सी? मन, बुद्धि, संस्कार। मन क्या काम करता है? सोचने का काम करता है। लेकिन सोचते ही दूसरा स्टेप क्या आता है? हाँ जी, किस किस ने बोला विजुअलाइज करना, वो हाथ उठाए। और कौन कौन इन्हें फेवर करता है वो हाथ उठाए। अभी कोई नहीं ना, ये गलत है ना दोनों, ये सही है दोनों, इनके लिए ताली बजाओ एक बार। ये दोनों सही बोल रहे हैं बिल्कुल, कि जैसे ही मन से हम विचार करते हैं ना, बुद्धि तुरंत उसे विजुअलाइज करती है। मेरी एक फेवरेट लाइन है और आपको बड़ी आसानी से समझ में आती है, वो है गुलाब जामुन।
मुंह में पानी आ गया। जैसी हम सोचेंगे, सोचिए सोचिए, दिल से सोचिए सभी, गुलाब जामुन, आहा, सोचिए सोचिए, आपकी प्लेट में रखी गरम गरम गुलाब जामुन, रस टपकता हुआ, मन सोच रहा है, बुद्धि देख रही है, देख रही है, किस किस ने गुलाब जामुन देखी? सबने देख ली ना? मुख में पानी किस किस के आया? सबके आया, आया ना? अगर आपने मानो गुलाब जामुन कभी देखी ही नहीं है कैसी होती है, अब मैं कहता हूं गुलाब जामुन, किस किस के मुख में टेस्ट आएगा गुलाब जामुन का? देखी नहीं है कभी, तो क्या गुलाब जामुन, ठीक है भैया होती होगी कोई गुलाब जामुन नाम की कोई चीज होगी भैया, ये भैया बता रहे हैं मीठी होती है, हाँ होती होगी कोई, जब खाएंगे देख लेंगे, ऐसा ही होगा ना। बस समझ लीजिए इस बात को, ठीक वैसे ही स्वमान होते हैं। जब आप स्वमान लेते हैं कि मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूं, तो बिल्कुल ऐसे हो गया कि मैंने कहा गुलाब जामुन, लेकिन विजुअलाइज नहीं किया तो मुख में पानी नहीं आया। वैसे कहा मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूं और विजुअलाइज नहीं किया तो मन के मुख में कोई पानी नहीं आया, मन ने कोई अनुभव किया ही नहीं, समझे? तो अगर एक स्वमान, कोई भी स्वमान आप लेके बताओ, मैं उसे विजुअलाइज करके आपको बताता हूं। आप स्वमान तो लेते होंगे, लेते हैं नहीं? स्वमान माना स्वयं को मान देना, स्वमान माना है ना। देखो जब कोई हमारे मन की प्रशंसा करता है, चलो ये बात बाद में लेंगे, पहले लेते हैं। जब कोई आपकी प्रशंसा करता है आपको कैसा लगता है? सच बोलो। अच्छा, अच्छा किसको लगा? हमारे मन को। मन किसका है ये? मेरा। प्रशंसा कौन कर रहा है? कोई और। किसी और की की हुई प्रशंसा से अगर मेरा मन खुश हो सकता है, तो अगर मैं खुद अपने मन की प्रशंसा करूं तो क्या होगा? इसको कहते हैं अपने मन को मान देना, मतलब स्वयंमान, स्वयं को मान देना। और हम दुनिया को मान दे भी लें, पर मन को मान हम नहीं देते। जब मिलते हैं तो कैसे बात करते हैं? मन बहुत भटकता है, मन तो बड़ा लालची है, मन तो बंदर है, मन तो कुत्ता बिल्ली है, जो भी आता बोलते हैं, राइट। मन को कोसने में हम कोई कसर नहीं छोड़ते, ठीक। और मन कहता है दिन भर मेरा आप अपमान करते हो तो मैं आपको सम्माननीय बना कैसे दूं, ठीक है, ध्यान देना। तो कहते हो कि मेरा मन तो बंदर है, तो क्या विजुअलाइज करती है आपकी बुद्धि?
सपोज करो आपके सर में दर्द है, आप किसी से मिलते हैं, आप कहते हैं, आपसे माता जी कहती है बहन क्या हुआ, वो कहती है अरे बहन क्या बताऊं बस सर फटा जा रहा है।
ये तो हिसाब किताब है, हो गए हमारे।
कहते हो अरे बहन क्या बताऊं बस खड़ी गिरी जा रही हूं मैं तो, सर में इतना दर्द है फटा। अब पता है ऐसा बोलते वक्त क्या करती है, ये सोचती हैं कि सामने वाली माता जैसे कि अभी मरहम लगाएगी। वो क्या कहती है उधर से, अच्छा बहन इतना दर्द हो रहा है, बताए बेचारी की किस्मत कैसी है। उसने और क्या किया, उसमें और जोड़ दिया। हमें यही तो चाहिए था थोड़ा सा कि कोई ये कहे बताओ इतना सर में दर्द फिर भी इतना काम करती है। हाँ, यही तो हम चाहते हैं सुनना लोगों से, लेकिन हम जानते नहीं है कि अगर दर्द इतना था ना, उसका इतना कहने पे इसमें और जुड़ेगा ही, कम नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जब मैंने उसको बोला मुझे सिंपैथी मिली और मेरे मन को एक लत लग गई कि मैं दो चार औरों के सामने ऐसे बोलूंगा तो मुझे और सिंपैथी मिलेगी और मैं सबके सामने इस मंत्र को जपती चली जाती हूँ। इसको कहते हैं संकल्प से सिद्धि। जो संकल्प आप बार बार दोहराते हो उससे आपको सिद्धि प्राप्त हो जाती है। ये मिल गई आपको सिद्धि, मतलब अब सर का फटना तय है। समझ रहे? अब तय है फटना, अब तक तो ऐसे ही था, अब तय है, अब सिद्धि मिल चुकी है।
आज की मुरली में यही है कि बड़ी छोटी बात
बड़ा बना देते हैं।
छोटी बात को बड़े नहीं,
हाँ, यही है वो बात। अब समझ में आई बात? तो क्या करना है हमें?
बड़ी
जब हम कोई स्वमान लेते हैं, यानी मन को मान देना, माना स्वयं को स्वयं ही मान देना।
बात को छोटी।
ठीक, अब करते हैं। अब आप मान लो, चलो तो एक स्वमान बोलो ना जो आपका पसंदीदा स्वमान है। हाँ जी बोलो। मैं महान आत्मा हूँ, वेरी नाइस बोलिए। मैं शांत स्वरूप आत्मा हूँ, मैं भाग्यवान आत्मा हूँ। मेरे साथ बोला करो इस स्वमान। देखो देखो, आपको पता है हमारी बुद्धि को इतनी कला है, सतयुगी बुद्धि है ना। आप कहते हैं भाई साहब विजुअलाइज नहीं होता, कहते हो आपको कौन कौन कहता है, क्या कह देते हो ना कई बार, भाई साहब विजुअलाइज तो होता ही नहीं कुछ भी हमें, है ना। ऐसा कैसे हो सकता है आपको विजुअलाइज नहीं होता है? अभी आपको आके पड़ोस की माता कोई कहानी सुनाने लग जाए कि वहां पे ना ऐसे ऐसे हो रहा है,
बड़ी जल्दी दिमाग आ जाए। यहाँ की बात नहीं आती, ये तो है
क्या होता है, क्या होता है, हैं? एकदम उसे बुद्धि विजुअलाइज करती है, करती है ना। तो जो आपने कहा ना वो बात दिमाग में आ जाती है। बुद्धि ने विजुअलाइज किया तो बात दिमाग में बैठी, समझे?
एकदम
तो मतलब हमारी बुद्धि विजुअलाइज करना तो सब कुछ ही जानती है। ओके, जैसे आप बोलो, ये स्वमान देते हैं कि मैं परम पूज्य श्री लक्ष्मी हूं। बताना ये विजुअलाइज करना किस किस को मुश्किल लग रहा है?
क्या आपने लक्ष्मी जी नहीं देखी है कभी? फोटो नहीं देखे? अच्छा चलो मान लो आपने देखी ही नहीं है ना उनके फोटो देखे, पर आपने उनके बारे में थोड़ा भी अगर सुना है तो क्या आपका मन नहीं जाता कि लक्ष्मी जी कैसे चलेंगी, कैसे उठेंगी, कैसे बैठेंगी, कैसे बात करेंगी? कर सकता है? तो बस 30 सेकंड के लिए चलो मैं आपको कमांड ही देता हूं, आप लाइट ऑन करिए। आप क्या करेंगे सभी, बस ठक ठक करना है, ऐसे टाइम नहीं लगाना, मैं ऐसे बस यूं करा कि एक सेकंड में पहुंचेंगे, ठीक। तो आप क्या करेंगे, एकदम सीधे बैठो और लक्ष्मी जी की तरह मुस्कुराओ सभी, देखना चाहिए है ना, कैमरा ले रहा है सबको। तो क्या करेंगे भाई साहब, सभी नारायण की तरह मुस्कुराओ। श्री नारायण है हम, कौन है? जरा मुस्कुराएंगे श्री नारायण जी की तरह, है ना। हाँ, चेहरा भाई साहब सबका नोट कीजिएगा, ये मोबाइल उठा के कैमरा ऐसे कर दो, ठीक है, वो ऐसे वीडियो बनाना, इनके सबके चेहरे देखने हैं, है ना। सभी लक्ष्मी जी की तरह मुस्कुराओ, मुस्कुराओ, बिल्कुल सोच लीजिए मैं श्री लक्ष्मी, मेरी मंदिर में पूजा हो रही है। वेरी नाइस, ब्यूटीफुल, कितनी अच्छी लग रही है सभी, सभी नारायण कितने अच्छे लग रहे हैं, वेरी नाइस। सब ऐसे कर लो, वरदान दे रहे हो, अच्छी फीलिंग आएगी, बहुत बढ़िया। अब विजुअलाइज करेंगे, ऐसे रखना हाथ, विजुअलाइज करना कि मैं एक मंदिर में बैठी पूज्य मूरत हूँ। बहुत सुंदर मंदिर है, बहुत बड़ा मंदिर, आपके गांव का मंदिर भी हो सकता है, है ना, आपके शहर में जो मंदिर है उसमें मैं बैठी हूँ, ऐसे बैठी हूँ, अनेक भक्त मेरे सामने खड़े हैं, मेरे दर्शनीय स्वरूप का दीदार कर रहे हैं, मुझे देख मंद मंद मुस्कुरा रहे हैं, मेरी महिमा गा रहे हैं। हे देवी, आप महान हो, आप वंदनीय हो, पूजनीय हो, आप कामधेनु हो, आप वरदानी मूरत हो। कोई मेरे चारों तरफ परिक्रमा दे रहा है, कोई घंटियां बजा रहा है, कोई कीर्तन कर रहा है, कोई अपना दुख सुना रहा है। सबको वरदान दे, सुखी भव। सभी मुख से बोलो, शांत भव, सुखी भव, स्वस्थ भव। ओम शांति।